Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास इंग्लिश NCERT की बुक It So Happened के chapter number nine the comet one को रीड करेंगे। ये जो स्टोरी है स्टूडेंट्स, ये दो पार्ट्स में बटी हुई है, चैप्टर नंबर नाइन और chapter number ten. Chapter number nine है The Comet वन और चैप्टर नंबर टेन है The Comet टू। तो इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर नाइन यानी कि इस स्टोरी के पहले पार्ट को पढ़ेंगे, The Comet वन। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपनी सभी वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप हमारी सभी वीडियोस को देख सकते हैं। और चैप्टर को रीड करने से पहले यहाँ पर हमें कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है, पहले हम इसको पढ़ते हैं। यहाँ पर हमसे ये कहा गया है स्टूडेंट्स कि एक नया कॉमेट, एक नया धूमकेतु आकाश में दिखाई देता है जो सीधे पृथ्वी की तरफ आ रहा है और ये एक सीधी टक्कर होने वाली है इस कॉमेट और हमारी अर्थ के बीच में, और जिससे बचा नहीं जा सकता। और अगर ये टक्कर हुई तो इस टक्कर से हमारे इस ग्रह पर, हमारी पृथ्वी पर जीवन का अंत हो जाएगा। अब ये जो घटना होने वाली है, ये जो परिस्थितियां बन जाती है, इस पर साइंटिस्ट और जो धार्मिक नेता होते हैं ये अपने अपने तरीके से, डिफरेंट वेज से रिएक्ट करते हैं। तो फिर इस धूमकेतु का क्या होता है, अब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो आइए स्टूडेंट्स, अब हम इस चैप्टर को रीड करते हैं। यहाँ पर इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि ये दिसंबर की मूनलेस नाइट थी, यानी कि दिसंबर की वो रात थी जब चांद नज़र नहीं आ रहा था और खिड़की से ठंडी हवा कमरे के अंदर की तरफ आ रही थी। और इसके बाद जो इंद्रानी देवी है उनकी नींद खुल गई। इंद्रानी देवी जो कि दत्ता दा है, इस चैप्टर में जो मेन कैरेक्टर है, उनकी वाइफ का नाम है। तो यहाँ पर हमें यह पता चलता है कि दिसंबर की ठंडी रात थी, चांद नहीं निकला हुआ था, कमरे में ठंडी हवा आ रही थी, जिससे कि इंद्रानी देवी की नींद खुल गई और वो आधी नींद में ही थी। और उन्होंने अपने साथ वाला जो पिल्लो है, जो तकिया है, उसको जरा हाथ लगाकर टटोल कर देखा और वो जान गई कि दत्ता दा यानी कि उनके हस्बैंड वहां पर नहीं थे। और तब इंद्रानी देवी यह जान गई कि उनके जो हस्बैंड है वो दिव्या के पास गए हैं। अब ये दिव्या क्या है? जो दत्ता दा हैं उन्होंने एक टेलीस्कोप खरीदा था और अपने उस टेलीस्कोप का नाम उन्होंने रखा दिव्या चक्षु। और वो रात को क्या करते थे, वो चुपचाप रात को छत पर चले जाते थे और अपने टेलीस्कोप दिव्या चक्षु से आसमान में देखते रहते थे। तो जब इंद्रानी देवी ने देखा कि उनके हस्बैंड बेड में नहीं है, बिस्तर पे नहीं है तो वो समझ गई कि वो अपने टेलीस्कोप के पास ऊपर छत पर चले गए हैं। और फिर उन्होंने कहा कि जाते जाते कम से कम दरवाज़ा तो बंद कर जाते। और जब वो इस बात की शिकायत कर रही थी कि वो बिना दरवाज़ा बंद किए ही छत पर चले गए हैं दिव्या चक्षु यानी कि उस टेलीस्कोप के पास तो उनके चेहरे पर एक मुस्कान भी आ गई, क्योंकि वो इस बात को जानती थी कि डेली के जो काम होते हैं, उन सभी कामों में उनके जो हस्बैंड है वो कितने भुलक्कड़ हैं। और डॉक्टर ने तो उन्हें कह रखा था कि वो इतनी ठंड में अपना ध्यान रखें, लेकिन वो तो अपना स्वेटर भी पहनना भूल गए थे। उनका जो स्वेटर था वो अभी भी बेड के पास जो जो चेयर है उसी के ऊपर पड़ा हुआ था। और ऐसा लगता था, इंद्रानी देवी को ऐसा लगता था कि जो दिव्या चक्षु है, यानी कि जो टेलीस्कोप है, उसने उनके पति पर जादू कर दिया है। और तब इंद्रानी देवी ने अपने पति यानी कि दत्ता दा का सफ़ेद ऊनी स्वेटर उठाया, खुद भी उन्होंने शॉल ओढ़ी और फिर वो छत पर चली गई, जहाँ पर वो दिव्या यानी कि उस दिव्या चक्षु को, उस टेलीस्कोप को देख सके। जब वो छत पर पहुँची तो उसने देखा कि उसके हस्बैंड जो दिव्या चक्षु है, जो टेलीस्कोप है, उसी में उनकी आँखें लगी हुई है और वो आसमान की तरफ़ देख रहे हैं। और यहाँ पर इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि जब दत्ता दा ने यह टेलीस्कोप खरीदा था तो उन्हें इतनी खुशी हुई थी कि उन्होंने इस टेलीस्कोप का नाम दिव्य चक्षु रख दिया था, जिसे इंग्लिश में कहते हैं डिवाइन आई, यानी कि एक अलौकिक आँख। और जो इंद्रानी देवी थी, वो इस टेलीस्कोप को इस तरीके से मानती थी जैसे कि ये कोई साजिश करने वाली महिला हो, और इसी वजह से इंद्रानी देवी इस टेलीस्कोप को दिव्या कहा करती थी। और उन्हें ऐसे लगता था जैसे कि ये जो टेलीस्कोप है दिव्या चक्षु, ये एक साजिश करने वाली महिला है जिसने उनके पति को अपने जाल में फंसा लिया है। तो उन्होंने उसका एक नाम रख दिया कि मैं इसे दिव्या ही बुलाऊँगी। और इसके बाद यहाँ पर इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि दत्ता दा के जीवन भर की जो एक एम्बिशन थी, जो उनकी एक अभिलाषा थी, वो इस टेलीस्कोप ने पूरी कर दी थी। दत्ता दा एक एमेच्योर एस्ट्रोनॉमर थे, यानी कि वो एक प्रोफेशनल एस्ट्रोनॉमर नहीं थे, वो सिर्फ शौकिया ये काम करते थे। और उनके मन में ये बहुत समय से इच्छा थी कि उनके पास पैसा भी हो और टेलीस्कोप खरीदने के लिए और इतना टाइम भी हो ताकि वो हमेशा आसमान की तरफ देखते रह सकें। और फिर जब वो रिटायर हुए तो ये दोनों ही चीज़ें उनके पास आ गई। अब उनके पास पैसा भी था और उनके पास टाइम भी था। और फिर उन्होंने ये टेलीस्कोप खरीदा और इसे छत पर सेट कर दिया और अब वो पूरी पूरी रात चाँद सितारों को आसमान में निहारा करते थे। कम से कम उनकी पत्नी इंद्रानी देवी तो ऐसा ही सोचती थी।
और इसके बाद यहाँ पर हमें यह बताया गया है कि इंद्रानी देवी दत्तादा के पास आती है और उनसे कहती है, ये लो, स्वेटर पहन लो। क्या आप ये चाहते हो कि नबीन बाबू यानी कि आपके जो डॉक्टर हैं वो कल आपसे ये कहे कि आप बेड पर रेस्ट करो? यानी कि वो ये कहना चाह रहे थे कि स्वेटर पहन लो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हें ठंड लग जाए। और यहाँ पर इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि हर दूसरे एमेच्योर एस्ट्रोनॉमर की तरह दत्ता दा के मन में भी यही अभिलाषा थी कि एक दिन वो एक नया कॉमेट ढूंढ लेंगे। और यहाँ पर हमें यह बताया गया है कि नए कॉमेट ढूंढे जा सकते हैं, क्योंकि नए कॉमेट्स दूर सोलर सिस्टम से आते हैं, यानी सोलर सिस्टम के दूर के कोनों से आते हैं और प्लैनेट्स की तरह जो कॉमेट्स होते हैं वो भी सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं और इनकी एक लंबी पूंछ होती है और जब ये कॉमेट्स सूरज के पास आते हैं तो इनकी जो पूंछ होती है वो चमकने लगती है और उसके बाद ये कॉमेट्स फिर से अंधेरों में चले जाते हैं और फिर ये कई सालों तक, कई सदियों तक नजर नहीं आते। और यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि दत्ता दा के पास जो ये आठ इंच का दिव्या था, यानी आठ इंच का जो ये टेलीस्कोप उनके पास था, इस आठ इंच के टेलीस्कोप से उनके पास कितना चांस था कि वो एक नया कॉमेट ढूंढ लेते, जबकि जो प्रोफेशनल एस्ट्रोनॉमर्स होते हैं उनके पास तो बहुत बड़े-बड़े टेलीस्कोप्स होते हैं। इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि जो दत्ता दा थे वो आशावादी थे और वो इस बात को जानते थे कि जो प्रोफेशनल एस्ट्रोनॉमर होते हैं उनके कुछ काम फिक्स होते हैं, वो उन्हीं में ध्यान देते रहते हैं। जैसे कि वो सितारों को देखते रहते हैं, गैलेक्सीज को देखते रहते हैं और जो ये जो कॉमेट होते हैं इनको वो मामूली समझते हैं, वो इन पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। इसीलिए ज़्यादातर जो कॉमेट्स की डिस्कवरी हुई है, ज़्यादातर जो धूमकेतुओं की खोज हुई है वो एमेच्योर एस्ट्रोनॉमर्स के द्वारा ही हुई है, क्योंकि जो प्रोफेशनल एस्ट्रोनॉमर्स होते हैं वो इन कॉमेट्स को मिस कर देते हैं, वो इन पर ज़्यादा ध्यान ही नहीं देते। और इसके बाद यहाँ पर इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि आज की रात बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली थी। दत्ता दा को ऐसा लग रहा था जैसे कि सितारों के बीच में, स्टार्स के बीच में उन्होंने एक नई चीज़ ढूंढ ली है। उन्होंने अपने चार्ट को दोबारा से एग्जामिन किया और जो अपनी जो टेलीस्कोप थी उसके शीशे को भी साफ किया और अपनी जितनी भी कैलकुलेशंस थी उसको अच्छे से चेक किया। हालाँकि अपने डेली कामों के लिए तो वो भुलक्कड़ थे, लेकिन जब वो अपना ये वाला काम करते थे, आसमान में देखने वाला अपने टेलीस्कोप से, तब वो बहुत ही अलर्ट रहते थे। और फिर उन्होंने देखा कि मैंने कोई गलती नहीं की है और ये जो चीज़ मैं देख रहा हूँ ये पहले आसमान में यहाँ पर नहीं थी और ये पक्का एक नया कॉमेट ही है जो मैंने ढूंढ लिया है, ऐसा उनको लगा।
और दो दिनों के बाद आनंद बाज़ार पत्रिका में ये न्यूज़ छपी, ये ये समाचार छपा कि कलकत्ता में एक आदमी ने नया धूमकेतु ढूंढ लिया है। और उसके बाद यहाँ पर यह लिखा गया था उस न्यूज़ में कि कलकत्ता के उत्तरी छोर पर रहने वाले श्री मनोज दत्ता ने ये दावा किया है कि उन्होंने एक नया कॉमेट, एक नया धूमकेतु खोज लिया है। और ये धूमकेतु उन्होंने पिछली दो रातों में देखा और अब उन्होंने इसके बारे में Indian Institute of of astrophysics को बता दिया है, उसको न्यूज़ दे दी है। किसको न्यूज़ दे दी है? यानी कि जब कोई नया धूमकेतु खोजा खोजा जाता है तो इसकी इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है। तो श्री मनोज दत्ता ने, यानी कि दत्ता दा ने जो नया कॉमेट खोजा था, इसकी इंफॉर्मेशन उन्होंने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ़ एस्ट्रोफिजिक्स को दे दी थी। और इसके बाद यहाँ पर हमें यह बताया गया है कि आईआईए यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ़ एस्ट्रोफिजिक्स के पास 90 इंच का एक टेलीस्कोप है, जो कि एशिया में सबसे बड़ा है। और ये कौन सी जगह पर है? ये है कवलूर में। और अगर ये इस बात को कंफर्म कर देते हैं कि मिस्टर दत्ता ने ये खोज बिल्कुल सही की है तो ये एक एमेच्योर एस्ट्रोनॉमर होने के नाते मिस्टर दत्ता के जीवन की सबसे बड़ी खोज होगी। दत्ता दा जैसा कि उनके प्रशंसक और उनके फ्रेंड्स, उनके दोस्त उन्हें बुलाया करते थे, उनका ये अनुमान है कि अगले कुछ महीनों में ये जो कॉमेट उन्होंने ढूंढा था, ये धूमकेतु, ये कॉमेट अगले कुछ महीनों में नेकेड आई से यानी बिना टेलीस्कोप की मदद से भी देखा जा सकेगा, तब ये पृथ्वी के पास आ जाएगा। और इस सब का क्रेडिट उन्होंने किसको दिया? इन सब का क्रेडिट उसने दिया अपनी टेलीस्कोप को यानी कि दिव्या को। और यहाँ पर यह भी बताया गया वो जो टेलीस्कोप था यानी कि दिव्या, वो आठ इंच का था। और इसके बाद इस पैराग्राफ में हमें यह बताया गया है कि अगले एक हफ़्ते में ही जो वो कॉमेट था, वो इस नाम से फ़ेमस हो गया, कॉमेट दत्ता। और यहाँ पर हमें यह भी बताया गया है कि आईआईए ने इस बात को कंफर्म कर दिया था कि मिस्टर दत्ता ने यह नया कॉमेट खोज लिया है, इसको ढूंढ लिया है। और जैसा कि ये एक प्रैक्टिस है मतलब ये एक इस तरीके से ही किया जाता है कि अगर कोई नया कॉमेट खोजा जाता है तो जिस व्यक्ति ने उस नए कॉमेट को खोजा होता है, उस कॉमेट का नाम उस व्यक्ति के नाम पर ही रखा जाता है। तो ये जो कॉमेट था, जो मिस्टर दत्ता ने खोजा था, इसका नाम रखा गया कॉमेट दत्ता। और इसके बाद यहाँ पर हमें यह बताया गया है, अब इस वजह से क्या हुआ कि जो कम बोलने वाले दत्तादा थे, दत्तादा बहुत कम बोलते थे, उन्हें अब बहुत ज़्यादा पब्लिसिटी मिल गई थी, वो बहुत मशहूर हो गए थे और वो इस बात को वो लाइक नहीं कर रहे थे, उन्हें ये बात पसंद नहीं आ रही थी। अब क्या हुआ, उन्हें बहुत सारे फ़ंक्शंस में जाना पड़ता था और जब भी वो इन फ़ंक्शन से वापस आते घर पर तो वो अपने आप से कहते, काश, मैं काश मैंने इस धूमकेतु को ना ढूंढा होता। और उनकी जो पत्नी थी इंद्रानी देवी, वो भी यही कहती थी कि मैं भी तो यही चाहती हूँ कि काश आपने ये धूमकेतु ना ढूंढा होता। लेकिन उनकी पत्नी का ये कहने का रीजन अलग था। तब दत्तादा ने कहा कि क्या मैं तुमसे पूछ सकता हूँ कि तुम ऐसा क्यों सोचती हो कि काश मैंने ये धूमकेतु ना ढूंढा होता? यानी मिस्टर दत्ता दत्तादा ये जानना चाहते थे कि उनकी वाइफ ऐसा क्यों सोच रही है कि काश मैंने ये धूमकेतु ना ढूंढा होता। और तब उनकी पत्नी ने कहा कि जो धूमकेतु होते हैं, ये दुर्भाग्य लेकर आते हैं और मैं नहीं चाहती कि आप जैसे अच्छे व्यक्ति का नाम किसी धूमकेतु के साथ जुड़े। तो ये चिंता थी इंद्रानी देवी को कि जो धूमकेतु होते हैं, ये दुर्भाग्य लेकर आते हैं और वो नहीं चाहती थी कि उनके पति का नाम किसी धूमकेतु के साथ जुड़े। तब दत्ता दा हंसने लगे और वो अपनी पत्नी से कहने लगे कि भले ही तुम्हारे पास एमए की डिग्री है, लेकिन फिर भी तुम्हारा अंधविश्वास दूर नहीं हुआ। और वो ये भी कहने लगे कि धरती पर जो आपदाएँ आती है, जो ये धरती पर जो विनाश होता है, इसका धूमकेतु से कोई संबंध नहीं होता, बल्कि इसके उलट, इसके विपरीत साइंटिस्ट जो हैं, उन्होंने धूमकेतु के बारे में बहुत ज़्यादा स्टडी की है और अब वो धूमकेतु के बारे में जानते हैं। और धूमकेतु के अंदर किसी भी तरह का कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो धरती पर बुरा करती हो या धूमकेतु उसका धरती पर होने वाली आपदाओं से कोई संबंध नहीं है। और तुम देखोगी कि ये जो धूमकेतु आ रहा है, ये धरती को और हम लोगों को बिना कोई नुकसान पहुंचाए इधर पास में से ही यानी आराम से निकल जाएगा, गुजर जाएगा। लेकिन ये जो लास्ट लाइन दत्ता ने कही थी कि धूमकेतु आएगा और धरती के साइड से गुजर जाएगा बड़ी आसानी से और इसमें कोई डरने की बात नहीं है, ये बात, ये सेंटेंस पूरी तरह से सही नहीं था। और इसके बाद यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि कैम्ब्रिज के किंग्स कॉलेज के एक बड़े से डाइनिंग हॉल में एक बटलर आता है, बटलर यानी कि कुक या हेड कुक, और वो वहाँ के अध्यक्ष यानी जो वहाँ का हेड होता है उसके कान में कुछ कहता है और उसकी ट्रे में एक लिफाफा रख देता है। और फिर जो वो अध्यक्ष होता है वो जेम्स को इशारे से बुलाता है और उससे कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि आपके कमरे में आपका इंतज़ार हो रहा है। और जब जेम्स अपने कमरे की तरफ़ जा रहा होता है तो वो उस लिफाफे को खोलता है और इस लिफाफे के अंदर एक नोट होता है, एक तरह से कह सकते हैं कि चिट्ठी होती है और उसमें लिखा होता है डियर डॉक्टर फोर्सिथ इस संदेश वाहक को, यानी कि जो व्यक्ति अब आपसे मिलेगा, उसको ये इंस्ट्रक्शंस दी गई है कि वो आपको लेकर आज रात ही लंदन आ जाए और आपसे ये निवेदन है कि आप बिल्कुल भी देर ना करें। और मैं यहाँ पर लंदन में आपके रुकने का पूरा इंतज़ाम कर रहा हूँ और मैं माफ़ी चाहता हूँ जो आपको ये परेशानी हो रही है, लेकिन ये बहुत ही ज़रूरी है, इस बात पर विश्वास रखें। और ये जो लेटर लिखा था, किसने लिखा था? जॉन मैकफरसन ने लिखा था, जो कि डिफेंस साइंस एडवाइजर था। और जब जेम्स अपने कमरे में पहुँचा तो वहाँ पर एक व्यक्ति पहले से ही मौजूद था। उसने कहा कि, सर, मैं जॉनसन हूँ और मैं समझता हूँ कि आप जानते होंगे कि मैं यहाँ पर क्यों आया हूँ। तब जेम्स ने कहा कि जितना इस लेटर में या नोट में लिखा है, मैं बस उतना ही जानता हूँ। और जेम्स को इस बात का पता था कि जॉनसन से ज़्यादा कुछ पूछने का फ़ायदा नहीं था। फिर जेम्स ने कहा कि मुझे ज़्यादा समय नहीं लगेगा, मैं जल्दी ही तैयार होता हूँ। और फिर वो लोग वहाँ से लंदन के लिए निकल गए, जेम्स और जॉनसन कार में लंदन के लिए निकल गए और वहाँ जाने में, लंदन पहुँचने में उनको 90 मिनट से भी कम का समय लगा, यानी डेढ़ घंटे से भी कम का समय लगा। और उसके बाद 10 मिनट और लगे और जो जेम्स था वो फिर अब जॉन मैकफरसन के ऑफ़िस में पहुँच गया। और जब जेम्स जॉन को अपना परिचय दे रहा था या उनसे मिल रहा था, तब जो जॉनसन था, जो जेम्स को वहाँ तक लेकर आया था, वो वहाँ से चला गया। और तब वहाँ पर जो मिस्टर जॉन थे, जिन्होंने जेम्स को बुलाया था, उन्होंने कहा, डॉक्टर फोर्सिथ, मैं क्षमा चाहता हूँ कि आपको जो ये इस समय पर असुविधा हुई है। और उसके बाद उन्होंने यहाँ पर यह भी कहा कि मैं नहीं चाहता कि कोई समय बर्बाद हो और मैं सीधा मतलब की बात पर आता हूँ। और उन्होंने जेम्स के हाथ में एक प्रिंट किया हुआ कागज़ थमा दिया और जेम्स उस कागज़ को पहचान गया। उसने कहा, ये तो वही पेपर है जो मैंने नेचर नेचर यहाँ पर एक न्यूज़पेपर रहा होगा जिसको कि जेम्स ने एक पेज प्रिंट करके भेजा था छापने के लिए। तो वो यहाँ पर पूछता है कि मिस्टर जॉन, ये तो वही पेपर है जो मैंने नेचर न्यूज़पेपर को भेजा था। ये ओरिजिनल पेपर, ये ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट आपके हाथ में कैसे आ गई? वो हैरान भी था और थोड़ा परेशान भी था। और फिर जेम्स यहाँ पर यह भी कहता है कि मैंने तो नेचर न्यूज़पेपर से कहा था कि इस रिपोर्ट को बिना देर किए फटाफट से छाप दो। तब जॉन ने कहा कि मैं मानता हूँ कि ये जो रिपोर्ट है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ज़रूरी है, लेकिन ये इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि इसे कभी नहीं छपना चाहिए। और यहाँ पर हमें यह बताया गया कि जेम्स को ये बात पसंद नहीं आ रही थी कि उसने जो ये रिपोर्ट तैयार करी थी और नेचर न्यूज़पेपर में छपने के लिए भेजी थी, ये किस तरीके से रोकी जा रही है। लेकिन जो सर जॉन थे वो बहुत ही रिस्पेक्टेड साइंटिस्ट थे, इसलिए जो जेम्स था वो उनकी बात सुनने को तैयार हो गया। और उसके बाद जॉन ने कहा कि मुझे गलत मत समझिएगा डॉक्टर फोर्सिथ, लेकिन जो नेचर न्यूज़पेपर का जो एडिटर है टेलर, वो मेरा दोस्त है और जब आज दोपहर को हम लंच पर मिले तो उसने मुझे आपका ये पेपर दिखाया और मैं आज भी एस्ट्रोनॉमी में काफ़ी इंटरेस्ट रखता हूँ और जैसा कि मैंने आपकी रिपोर्ट को पढ़ा है, अगर आपकी कैलकुलेशन सही है, अगर ये रिपोर्ट बिल्कुल सही है तो इसके जो रिज़ल्ट आएँगे वो बहुत ही ख़तरनाक होंगे, इसके परिणाम बहुत ही गंभीर हो सकते हैं। ये बहुत ही ऐसी इंफॉर्मेशन है जो कि हम कह सकते हैं कि काफ़ी जिसके रिज़ल्ट अच्छे नहीं होंगे। और उसके बाद यहाँ पर जेम्स ने जॉन से कहा कि मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मेरी कैलकुलेशंस बिल्कुल सही है, मेरी जो भी ये स्टडी मैंने करी है इस कॉमेट पर, ये बिल्कुल सही है। और तब जॉन ने उनसे कहा, क्या आपने कभी ये सोचा है कि अगर ये कॉमेट दत्ता धरती से टकरा जाए तो क्या होगा? इसके जो परिणाम होंगे वो विनाशकारी होंगे। और ये बात किस, ये बात अब कौन कह रहा है? ये बात अब जेम्स कह रहा है। और जेम्स कह रहा है कि इसीलिए मैंने एक्स्ट्रा केयर किया, मैंने बड़े ध्यान से हर चीज़ को कैलकुलेट किया है और इसके परिणाम विनाशकारी होने वाले हैं। हालाँकि कुछ एक ऐसे हालात बन सकते हैं जबकि ये जो कॉमेट दत्ता है ये धरती से ना टकराए, लेकिन ज़्यादा चांसेस तो यही हैं कि ये धरती से टकरा जाएगा। तब सर जॉन ने जेम्स से कहा कि वो कौन से चांसेस हैं जब ये हो सकता है कि शायद ये धरती से ना टकराए। तब जेम्स ने उनसे कहा कि हो सकता है कि ये जो कॉमेट है ये रास्ते में ही किसी एस्ट्रॉयड से टकरा जाए धरती पर पहुँचने से पहले ही, या फिर जब ये सूरज के पास आए तो ये टुकड़ों में बिखर जाए या फिर इवेपोरेट हो जाए। तब यहाँ पर जॉन ने कहा, लेकिन ये तो सब ऐसा है कि हमें भाग्य के ऊपर निर्भर रहना पड़ेगा, हम इन चीज़ों के भरोसे तो नहीं रह सकते, लेकिन हमें ये मानकर चलना है कि ज़्यादा चांसेस यही हैं कि कॉमेट दत्ता धरती से टकरा जाएगा। और हालाँकि हम जानते हैं कि कोई भी कॉमेट लगभग एक करोड़ साल में, टेन मिलियन ईयर्स, लगभग एक करोड़ साल में धरती से टकराता है, लेकिन आज की डेट में हम ये जानते हैं कि ये जो कॉमेट है ये अगले एक साल में ही धरती से टकरा जाएगा। तब जेम्स ने उनकी बात को ठीक किया और कहा कि एक साल नहीं, दस महीने में ही ये धरती से टकरा जाएगा। और तब जॉन ने जेम्स से कहा, तो आपके कहने का ये मतलब है कि अब हम प्राणियों के पास, जो हम जो लोग धरती पर रहते हैं, हम हमारे पास सिर्फ दस महीने का समय बचा है। क्या आपके विचार में इस कॉमेट को रोकने के लिए कुछ नहीं किया जाना चाहिए? यानी कि जो जॉन था वो जेम्स से ये पूछ रहा था कि आपको क्या लगता है कि इस कॉमेट को रोकने के लिए अब क्या किया जा सकता है। और उसके बाद यहाँ पर हमें यह बताया गया है कि हम इस परेशानी को, इस प्राकृतिक आपदा को कैसे रोके मैं नहीं जानता, ये जेम्स कह रहा है, लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि इस चीज़ को करने के लिए, इतने बड़े काम को करने के लिए दो से ज़्यादा दिमाग की ज़रूरत पड़ने वाली है। यानी कि जेम्स जॉन को ये बता रहा था कि हमें बहुत सारे लोगों की ज़रूरत पड़ेगी इस काम को करने के लिए, और हमें दुनिया भर से एक्सपर्ट्स को बुलाना पड़ेगा, वो भी पूरी तरह से चुपचाप सीक्रेट रूप में, किसी को ये पता नहीं चलना चाहिए। तब सर जॉन ने जेम्स से कहा कि आप जानते हैं कि अगर ये खबर बाहर लीक हो गई तो दुनिया भर में कितनी घबराहट फैल जाएगी। तब जेम्स ने जॉन से कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि आप अगर मेरी इस रिपोर्ट को दबा भी देते हैं तब भी इससे सच तो नहीं बदलेगा मिस्टर जॉन। और फिर जेम्स ने उनसे कहा कि और भी बहुत से साइंटिस्ट हैं जो इसी नतीजे पर पहुंचेंगे, चाहे आज पहुंचे चाहे थोड़े दिनों में पहुंचे, यानी कहीं ना कहीं से तो ये रिपोर्ट बाहर आएगी न्यूज़पेपर में कि धूमकेतु धरती से टकराने वाला है। तब जेम्स ने कहा कि आप ऐसा मत कीजिए कि इस रिपोर्ट को दबाइए, आप एक काम कीजिए कि आप इसके साथ यदि शब्द जोड़ दीजिए कि ऐसा पक्का नहीं है कि ये टकराएगा ही टकराएगा, यानी कि ये हमारे धरती के पास तो आ रहा है लेकिन ये बिना टकराए भी निकल सकता है, ऐसी संभावना आप उस न्यूज़ में जोड़ दीजिएगा जिससे कि लोग डरेंगे नहीं। यानी कि आप न्यूज़ को कुछ इस तरीके से छापिए कि इसमें कुछ पक्का ना लगे कि ये टकराने ही वाला है, यानी कि कोई पक्का नहीं है कि ये धूमकेतु धरती से टकराएगा, बल्कि ज़्यादा संभावना आप ऐसे दिखा दीजिए कि ये तो निकल जाएगा। तब जॉन ने उससे कहा कि कब तक, और तब जेम्स ने कहा जब तक कि यह जो धूमकेतु है बिना कोई हानि पहुंचाए धरती के साइड से निकल नहीं जाता, तब तक हमें इसी तरीके से इस बात को छुपा के रखें या बताए भी तो इस तरीके से बताए कि लोगों को डर ना लगे। यानी ये न्यूज़ कब तक बना के रखनी है कि ये आएगा और निकल जाएगा, जब तक कि इसका कोई हल नहीं निकल आता और ये धूमकेतु धरती के साइड से निकल नहीं जाता। और उसके बाद ये दोनों इस बात पर चर्चा करते हैं कि दुनिया भर के वैज्ञानिकों को बुलाकर एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, एक मीटिंग की जाए। हालांकि जेम्स को ऐसा लगता है कि एक हफ्ते के टाइम में, जैसा कि जॉन ने कहा कि एक हफ्ते के टाइम में मीटिंग हो जानी चाहिए, जेम्स को ऐसा लगता है कि दुनिया भर के वैज्ञानिकों को बुलाकर एक हफ्ते में ऐसी मीटिंग करना लगभग इम्पॉसिबल है। लेकिन जो सर जॉन है वो अपनी जो योजना होती है उसको बताना शुरू कर देते हैं। I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.